ओम ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती हिसा बलादाकृष्य मोहाय महामाया प्रयच्छति। दुर्गे स्मृता हर्षि भीतिम शेष जंतो स्वस्थे स्मृता मति मति शुभाम ददासी। दुर्गा सप्तशती के अनंत यात्रा पे हम निकल चुके हैं। दुर्गा सप्तशती की वो रहस्यमयी दुनिया जिसको हम खंगालने जा रहे हैं। एक मंत्र, अभी पहले हमने भुवनेश्वर लक्ष्मी की बात की, अब हम बात कर रहे हैं ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती हिसा। अभी तक हमने ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती हिसा मंत्र का उल्लेख करते करते हमने 16 classifications of mind, 16 components of mind इसकी बात की है। फिर पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि अब हम बात करेंगे कि ज्ञानियों को भी बलपूर्वक भगवती कैसे अपने ट्रैप में फंसा लेती है। और उससे पहले इसी पिछली वीडियो में मैंने बात की कि we are living in the matrix, हम माया में रह रहे हैं। हम यहाँ वेदांत की बात करनी भी बनती है। माया का सिद्धांत, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, तो ये बहुत, वैसे तो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं इसके बारे में बात करनी शुरू करूंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, परंतु एक आउटलाइन आपको इसकी दे देता हूं, क्योंकि जब हम आ, पहले अध्याय, प्रथम अध्याय और श्री विद्या दिव्यथर्व शीर्षम इसके बारे में बात करनी शुरू करेंगे तो ब्रह्मसूत्र भी साथ में आएगा। और भगवती ने अगर आदेश किया, उस रुद्र ने अगर आगे आदेश किया, शिव ने आदेश किया, तो श्री रुद्रम और काल भैरवष्टकम यम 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 यक्षरूपम दश दिशि विदितम भूमिकंपायमानम, वो वाला, वो भी, क्योंकि ये सब चीज़ें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। यम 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 यक्षरूपम दश दिशि विदितम भूमिकंपायमानम श्री रुद्रम, ये सब तीनों दुर्गा सप्तशती, श्री रुद्रम, काल भैरवष्टम, ये सब ना रहस्य एक दूसरे के साथ में है। चलिए अब आते हैं पॉइंट पे। ज्ञानियों को भगवती कैसे अपने ट्रैप में फंसा लेती है। पहले तो 16 क्लासिफिकेशंस ऑफ माइंड की हमने बात की। माया के पास बहुत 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 लूप होल्स हैं, उसमें आपका माइंड बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम करता है। मैंने ज्ञानी की बात की, वो ज्ञानी जो अंतःकरण करता हुआ जीवन में आगे बढ़ता है।
आज हम माया के सिद्धांत की थोड़ी सी बात करेंगे इसमें, और साथ में ये भी बात करेंगे कि देवी क्या है, भगवती क्या है, चेतामसी क्या है, है ना, और बलादाकृष्य मोहाय वो क्या है, थोड़ा थोड़ा इसके बारे में भी बात करेंगे। ये वीडियो अवश्य देख लीजिएगा। उसका रीज़न ये है कि आगे इसका प्रयोग भी आने वाला है, वशीकरण प्रयोग, और वो कैसे काम करता है, कैसे हमें मैनिफेस्ट करना है, किस तरह से हमें यूज़ करना है उसे, वो भी आपको अगले कुछ वीडियोस के बीच में आने को मिलेगा, प्राप्त होगा। माया का सिद्धांत क्या है? माया का सिद्धांत है कि ब्रह्म ब्रह्म में रह रहा है, माया ब्रह्म में रह रही है, और जिस ब्रह्म में माया रह रही है वो ब्रह्म में रह रहा है। ब्रह्म को केवल ब्रह्म जान सकता है। जब आ, ये आपका सौंदर्य लहरी की बात फिर करेंगे कभी, तो फिर ये भी बात होगी कि ब्रह्म क्या है, ये वो क्या वो ब्रह्मा है जिन्होंने सृष्टि रची है, क्या ये वो वो आ, ये जो महामाया है, महामाया को समझने के लिए पहले माया को तो जानना ही होगा ना, क्योंकि महामाया उसको तो जानना ही होगा ना। तो महामाया क्या है ये भी बात करते हैं, परंतु पहले हम बात करते हैं माया क्या है, माया का सिद्धांत क्या है। माया के अंदर दो शक्तियां हैं। मैंने पिछली वीडियो में भी बात की कि मोहिनी और विरहनी दोनों मिलके काम करती हैं आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर। वो त्रिगुणात्मक शक्ति है। वो जो दुर्गा है, जो भगवती है, कौन है भगवती ये भी बात करेंगे। जो भगवती है वो त्रिगुणात्मक शक्ति है। सत्य तम रज, सत्य चित्त आनंद, तीनों उसी में वास करते हैं। परंतु यहां पे जो ब्रह्म की बात हो रही है वो ब्रह्म आदि शक्ति है, यानी वो energy, वो ऊर्जा, एका माई जुगत प्याई तिन चेले परवान, एक संसारी एक भंडारी अकलावे दीवान, जिव तिस भावै तिवें चलावै तिव होवे फरमान, ओहू वेखै नजर ना आवे। तो एक माँ जिसने जुगत बनाई, ठीक है, तीन चेले रखे, एक संसार चलाता है बनाता है, एक भंडार भरता है, एक इकलावे दीवान, एक अदालत लगाता है। जिव तिस भावै तिवें चलावै तिव होवे फरमान, जैसा उसको लगता है, जैसा अच्छा लगता है, जैसा उसका आदेश है, उसी आदेश से, उसी के फरमान से सब होता है। ठीक, तो ये ये बता दूं, ये गुरवाणी में है, जो सिखिज्म का गुरु ग्रंथ साहिब है उसकी जपजी में है ये। इसके बारे में भी कभी अगर उनका आदेश हुआ तो ज़रूर बात करेंगे।
तो वो आदिशक्ति, पहली बात तो आदिशक्ति हम कहते हैं, हम आदिशक्ति कह के ब्रह्म को ब्रह्म में जा, ब्रह्म जो है वो ब्रह्म में रह रहा है और उसी ब्रह्म में माया है, और माया ब्रह्म के अंतर है। ब्रह्म अनंत है, माया का अंत है। ठीक ऐसे समझिए। माया की दो आवरण शक-, दो शक्तियां हैं मुख्य रूप से। एक है आवरण शक्ति, एक है आवरण शक्ति और दूसरी है विक्षेप शक्ति। जब कभी ब्रह्मसूत्र के बारे में बात करेंगे तो यह भी बात होगी। दो शक्तियां, एक मोहिनी और एक विरहनी। या आप किसी से जुड़ जाते हो या आप किसी से टूट जाते हो, बीच में तो रहते ही नहीं। आवरण शक्ति क्या है? आवरण शक्ति है, माया की आवरण शक्ति का अर्थ है द कैपेसिटी टू कवर। यह संपूर्ण विश्व, यह संपूर्ण सृष्टि कवर्ड है विद व्हाट? विद माया। यह संपूर्ण सृष्टि, आपका माइंड, आपकी एग्जिस्टेंस, आपकी मृत्यु, आपका जीवन और बीच का ट्रैवल, जो लोग आ रहे हैं, जो लोग जा रहे हैं, जो जाने की बात कर रहे हैं, जो आने की बात कर रहे हैं, वो क्या है? वो विक्षेप है, डिस्ट्रैक्शन। होता क्या है, माया व्यक्ति को गर्भ से लेके अंत तक घेरे रखती है। संपूर्ण सृष्टि माया के ही अधीन है। हम लाख कह लें ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, पर क्या वाकई में जगत मिथ्या है? क्या वाकई में जगत मिथ्या है? क्या वाकई में ये माया है? मैं जो बोल रहा हूं क्या ये माया है? जो आप सुन रहे हो क्या ये माया है? जो दुर्गा सप्तशती हम पढ़ते हैं क्या ये माया है? और जो हम करते हैं, जो भी हम, हम, हम किसी से नाराज होते हैं, किसी से प्यार करते हैं, क्या ये सब माया है? क्या केवल वो ब्रह्म है और वही ब्रह्म सबके अंदर है, वही ब्रह्म ब्रह्म के अंदर रह रहा है और वही ब्रह्म के अंदर माया रह रही है? तो समझने वाली बात क्या है कि ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती हिसा, आवरण शक्ति। आपको जब इसे vashikaran mantra कहते हैं तो vashikaran mantra का अर्थ ही यह है कि वो कवर कर देता है, उसके बिना कुछ दिखाई नहीं देता। और दूसरी शक्ति है विक्षेप शक्ति। वो भी विक्षेप शक्ति भी ऐसे ही काम करती है कि विक्षेप, डिस्ट्रैक्ट। आज आपको कोई बहुत अच्छा लग रहा है, वो आवरण शक्ति है, वही माया। जब आपको वहां आपको वो अच्छा लगने वाला व्यक्ति सामने खड़ा हो जाता है, तब वो विक्षेप कर देती है, वो डिस्ट्रैक्ट कर देती है। यही माया का सिद्धांत है। इसी के द्वारा ये संपूर्ण सृष्टि चलती है, इसी के द्वारा सब रिश्ते चलते हैं। हम कहें कि मां, बाप, पति, पत्नी, भाई, बहन, ये सब रिश्ते किसी काम के नहीं, ये माया है। परंतु उस ब्रह्म को जानना है तो उस ब्रह्म में जाना पड़ेगा, और वो ब्रह्म स्वयं में ही सबको कवर किए हुए है, माया को भी उसी ने कवर किया हुआ है। तो माया जो है वो कौन है? माया है आवरण शक्ति और विक्षेप शक्ति, the capacity to cover and the capacity to distract, the capacity of being you and the capacity of being nothing, या कि ये कह लें कि being something and then being anything else. ये माया है। महामाया कौन है? महामाया वो शक्ति है। पहली बात तो हम जब महामाया की बात करते हैं या पहले तो माया की बात करते हैं, तो माया को नॉर्मली हम अपने रिश्तों में ही लेते हैं। अब कितना भी कह लें कि जगत माया है, कंकड़ पत्थर तो खाएंगे नहीं, खाएंगे तो फूड ही है ना। कितना भी कह लें कि जगत माया है, देखिए power to cover and power to distract, the capacity to cover, the capacity to distract, यही दो शक्तियां महामाया प्रयच्छति, बलपूर्वक व्यक्ति को हर वक्त चलायमान रखती हैं। कैसे? आप sadhana करते हो, कोई व्यक्ति बहुत राग में रह रहा है, उसको फूड अच्छा लगता है, उसको ये अच्छा लगता है, उसको वो अच्छा लगता है, ये अच्छा लगता है, वो अच्छा लगता है, ठीक है। पर वहीं एक अचानक से व्यक्ति संन्यास ले लेता है, आप कहोगे ये क्या हो गया? वो पावर टू डिस्ट्रैक्ट है। पर माया, हम कहते हैं वो माया से परे चला गया, ये मोह माया से परे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता।
ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि माया वहां भी है, वहां भी कुछ होने की इच्छा है। वहां भी क्या इच्छा है? कुछ होने की। एक योगी योग करता है, अपना धर्म परायण रहता है, वो भी कुछ होने की इच्छा है। वहां भी पावर टू कवर है, द कैपेसिटी टू कवर, व्यूह, आव्यूह, ठीक। तो ये एक पावर कैपेसिटी टू कवर है, यानी कम ये इसने काम किया, माया ने क्या किया? माया ने आपको डिस्ट्रैक्ट कर दिया। कोई व्यक्ति है, आपको उसका स्वैग लगता था, अचानक से वही स्वैग खराब होने लगता है। वो क्या किया? माया ने ही आपको डिस्ट्रैक्ट कर दिया। उसका रीजन है कि एक नई कवरिंग आ गई है। समय की आ, परिभाषा क्या है? इसमें यह समझने वाली बात है कि समय की परिभाषा क्या है। समय, मैंने एक वीडियो में पहले भी बोला कि मान लीजिए क्लॉक लगी है, ठीक है, आप मर जाते हो, आप मर जाते हो, समय का इससे क्या लेना। मान लीजिए क्लॉक लगी है, आप कोमा में चले जाते हो। देखिए ये चीज समझने वाली है, महामाया इनफाइनाइट है। महामाया वो शक्ति है जो इनफाइनाइट है, which belongs to the Brahma, which is the Brahma, which is the Brahma. वो जब मूर्ति रहस्यम की बात करेंगे कि कैसे जो है प्रधानिक रहस्यम और मूर्ति रहस्यम की बात करेंगे, तो कैसे जो माँ ने अलग अलग गाइसेस ली, त्रिगुणात्मक शक्ति बनाई, वो भी बात करेंगे। तो वो क्या है? वो बेसिकली आवरण शक्ति है जो कि आपको घेरे रखती है। ये संपूर्ण सृष्टि इसी में आवृत है, व्यूह है। तो मैंने कहा कि समझने वाली बात यह है कि एक व्यक्ति सब चीजों से परे हो जाता है। एक योगी योग को साधता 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 वैराग्यवान हो जाता है और वो इनफाइनाइट की तरफ चला जाता है। वो जो इनफाइनाइट की तरफ आकर्षण है, आवरण है, the capacity to cover of that thought, वो माया है। और जो इन सब चीजों से परे है वो महामाया है, जिसको जानना मुश्किल है, मुश्किल क्या नामुमकिन है, वो अज्ञात है, वो अज्ञेय है।
वो अज्ञात है, वो अज्ञेय है। वो सब में जो आप में, मुझमें, सब में वास कर, वास करती है, वो ब्रह्म रूप में, ब्रह्म रूपिणी, वही शक्ति महामाया है। मैंने कहा कि एक योगी चलता रहता है अपने ट्रैवल पे, तो वहां भी एक कैपेसिटी है जो माया की है, वो है कि मुझे इस मोह माया से बाहर जाना है। वो मोह माया का थॉट भी माया है, समझिए। घड़ी घड़ी के कांटे की बात हो रही थी। अगर आप अभी राइट नाउ, राइट नाउ मैं आपसे बात करता करता अचानक कोमा में चला जाऊं, अचानक ही, तो वो जो मान लीजिए एक साल दो साल कोमा वाली सिचुएशन में व्यक्ति रह लिया, तो जो घड़ी का कांटा, घड़ी का कांटा, इसमें समझिए आप जिस जिस समय गिरे उस स्थिति में कोमा में गए, उस समय आपकी पत्नी पास बैठी थी, ठीक है। और जैसे मैं आपको एक बात बताता हूं, मेरा एक मित्र है, उसके साथ ऐसा हुआ है, वो वो भी किस्सा मैं आपको बताता हूं। कोमा में नहीं गया वो, कुछ और हुआ था, वो आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस था, वो भी बताता हूं। तो क्या होता है कि जब व्यक्ति कोमा में गया उस वक्त ठीक बारह बज के दो मिनट और एक सेकंड हुआ था। उसके लिए तो घड़ी वहीं रुक गई, रुक गई। वो उस स्थिति में जाने के बाद दो साल बाद उठता है, उसकी पत्नी वैसे ही उसके पास बैठी है और दो साल वो कहाँ था उसको नहीं पता है। उसकी पत्नी उसी शेप में बैठी है, वही कपड़े पहने हुए हैं, वही सब एम्बायंस है, वही रूम है, वही सब कुछ है, घड़ी का कांटा वही है, तो समय वहीं रुक गया था। तो जहां समय रुक जाता है वो ब्रह्म है, और ब्रह्म अनंत है। और भी बात करेंगे जब हम ब्रह्मरूपिणी के बारे में बात करेंगे, विश्व मोहिनी की बात बात करेंगे, अहम विज्ञाना विज्ञाने अहम आनंदानंदो, ये भी बात करेंगे। नमश्चंडिकाय सत्य चित्त आनंद कैसे है, अहंकारी सृष्टि रूपाय ह्रींकारी प्रतिपालिका क्लींकारी काम रूपिण्य, कुंजिका में जब जाएंगे इस बार तो हम बात करेंगे वो सत्य चित्त आनंद कैसे है। तो माया सबको घेरे रहती है। आज कोई व्यक्ति अच्छा लग रहा है, कल को नहीं लग रहा। आज कोई व्यक्ति बुरा लग रहा है, कल को अच्छा लग सकता है।
ये सब माया आपके माइंड के साथ खेलती है। तो ज्ञानियों को भी बलपूर्वक ज्ञान, ज्ञानी का अर्थ क्या है? यहां अंतःकरण को तो छोड़ ही दो, चलो अंतःकरण तो बहुत बड़ी sadhana है, बहुत बड़ी sadhana है, ये भी बात कर लेते हैं। वैसे अंतःकरण तो बहुत बड़ी sadhana है, परंतु यहां ज्ञानियों को तो तुम छोड़ ही दो, यहां तुम अपने और मेरे बीच में आ जाओ, यहां अपने और मेरे बीच में आ जाओ। क्या समझने वाली बात, आपके माइंड ने आपको प्रमाण दिया कि ये व्यक्ति is the perfect one for you, ठीक। सपोज इट आप किसी को गुरु मानते हो, आपके माइंड ने प्रमाण दिया कि ये व्यक्ति परफेक्ट है, वो कैपेसिटी टू कवर है, आपको प्रमाण दिया उसने, आपके संस्कार पहले कार्य करे, स्मृतियां काम करी, वैसे लोग, वैसी सबकॉन्शियस थॉट्स आए, फिर उसके बाद में प्रमाण आया आपको, द कैपेसिटी टू कवर, ठीक। आपके माइंड, वहां तुम ज्ञानी हो गए, तुम्हें पूरा ज्ञान हो गया कि ये स्थिति जो है ये मेरे जीवन के लिए परफेक्ट बनी है, तुम्हें पूरा ज्ञान हो गया। ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती ही सा, ये मेरे साथ भी हो रहा है, ये आपके साथ भी हो रहा है, ये सबके साथ होता है। माया बहुत खेल खेलती है, आप तक पहुंचाने में मेरे साथ कैसे कैसे खेल हो रहे हैं, कभी एक्सपीरियंसेस में बात करेंगे। तो ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती ही सा, वो आवरण शक्ति ने आपको प्रमाण दिया और आप ज्ञानी हो गए, आपको ज्ञान हो गया कि ये ये स्थिति मेरे लिए परफेक्ट बनी है। वहीं आई द पावर टू डिस्ट्रैक्ट विरहनी, वहीं आई विरहनी, पावर टू डिस्ट्रैक्ट। मैं ये जॉब कर रहा हूं, मैं ये, ये चीज कर रहा हूं, मैं ये चीज कर रहा हूं, मैं ये चीज कर रहा हूं, मैं ज्ञानी हो गया, मुझे ज्ञान हो गया उस चीज का, परंतु अब माया को तो अपना कार्य करना है, माया का गुण है वो, माया का आधार है वो, power to distract and power to cover. तो माया वहां से डिस्ट्रैक्ट करती हुई आपको आगे ले चलती है एक नए कवर की तरफ, और फिर आप देखते हो, फिर आप डिस्ट्रैक्ट होते हो और वापस आते हो कि नहीं ऐसा तो नहीं होना।
ठीक है, तो इसी तरह से आपकी लाइफ में, मेरी लाइफ में, सभी की लाइफ में माया हर वक्त कार्य करती है। महामाया प्रयच्छति, बलपूर्वक खींच लाती है। तुम कह दो, तुम कह दो कि यहां मुझे पूरा ज्ञान हो गया हुआ है, अब इस ज्ञान को मैं सृष्टि में ले जाऊंगा, अब अपनी सृष्टि में आगे ले जाऊंगा, माया वहीं डिस्ट्रैक्ट कर देगी। मैं आप तक वीडियोस पहुंचा रहा हूं, मेरे जीवन में क्या क्या स्थितियां बन रही हैं, वो भी पावर टू डिस्ट्रैक्ट है। Power to cover and power to distract, Mohini और विरहनी, ये दोनों कार्य करते हैं। इस श्लोक में इतना रहस्य छुपा है। सबसे पहले ज्ञानी नामपि चेता, अब आ जाते हैं एक्सप्लेनेशन पे, ठीक है। आवरण शक्ति और 16 क्लासिफिकेशंस ऑफ माइंड, 16 कंपोनेंट्स ऑफ माइंड, आवरण शक्ति और विक्षेप शक्ति, इस पे हम आते हैं एक्सप्लेनेशंस पे। ओम ज्ञानी नामपि, जिस चीज का तुमको पूरा ज्ञान हो गया है, ज्ञानी नामपि चेतांसी, वो तुम्हारे चित्त के अंदर तक चली गई है, क्योंकि चित्त ही संपूर्ण सृष्टि है। कैसे? शैव दर्शन में pure consciousness, that you are completely conscious about something, you are completely conscious about something, that is called as chiti. शैव दर्शन में pure consciousness is called as chiti, जिससे संपूर्ण विश्व का निर्माण होता है। आगे आएगा ना चिति रूपेण, राइट? तो यहां वो चिति चित्त ही है जिससे संपूर्ण विश्व का निर्माण होता है। और संपूर्ण विश्व क्या है? संपूर्ण विश्व वो स्थिति है, वो परिस्थिति है, वो समय है जिसमें आप एग्जिस्ट कर रहे हो, जो चलता जा रहा है, आगे चलता जा रहा है, आगे चलता जा रहा है और परिवर्तन करता जा रहा है, वही आपको समय होने का एहसास करवाता है। वही चिति है जो आपका चित्त है, जो आपका ट्रैवल है, जो आपकी मेमोरी है, जो आपकी सबकॉन्शियस थॉट्स हैं, अनकॉन्शियस स्टेट है, वही चित्त है, चिति रूपेण। संपूर्ण विश्व का निर्माण, यानी आज मैं जो जी रहा हूं, कभी ये भी बात करेंगे कि ना क्या ना भूतो ना भविष्यति, क्या ना भूतो ना भविष्यति, प्रमाण क्या है? आज, today, right now, this breath. Baba Nanak से पूछा गया कि बाबा जी रब किन्नी दूर है?
तो बस सांस की दूरी है, बस सांस की दूरी है। और मृत्यु कितनी दूर है? बस सांस की दूरी है। भगवान कहाँ है? बस सांस में है, श्वास में है। तो इसलिए जब बाबा बुल्ले शाह भी, मैंने कई बारी बाबा बुल्ले शाह की तो बहुत बात करता हूं मैं, क्योंकि मैं उनको आ, कुछ फ़कीरों में भी रहा हूं तो कुछ पढ़ा है, समझा है। तो उनकी वो जब गुरु के पास गए थे, वो कहते हैं मुझे भगवान को पाना है, वो कहते बुल्लिया रब दा की पाना, इधरों पटना उधर लाना। मीन्स कि बुल्ले शाह भगवान का क्या, उसको क्या पाना, इधर से उखाड़ो उधर लगा दो, ये मन ही तो है, power to cover and power to distract. ठीक, तो सबसे पहले ज्ञानी कौन है? ज्ञानी हर वो स्थिति है जिसमें आप प्रमाणित प्रमाणित हो चुके हो कि अब ये फाइनल है, परंतु माइंड आपको साथ में विकल्प देने शुरू कर देता है। आपके पुराने एक्सपीरियंसेस, आपकी पुरानी बातें, आपके कुछ पुराने लोग, कुछ पुरानी बातें, बहुत सारी चीजें हैं। और जहां परिवर्तन नहीं होता वहां व्यक्ति इरिटेट भी हो जाता है, हो जाता है ना, परिवर्तन चाहिए। तो कहते हैं ना कि कोई व्यक्ति आपको, चलिए छोड़िए इस बात को, जो बात हम कर रहे हैं व्यवहारिक बात, बातें ना ज़्यादा लाएं, हम सिर्फ ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती हिसाब पे जो है कंसंट्रेट करें। जो भगवती है, भगवती पे मैं अलग से एक पूरी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। देवी कौन है, ज्ञानी कौन है? ज्ञानी नामपि जो जो जिसको ज्ञान हो गया है, जिसको पूर्ण ज्ञान हो गया है, जो अपने प्रमाण में आ गया है, प्रमाणित हो गया है, नामपि चेतांसी देवी भगवती सा, उसके चित्त में वो चीज स्टोर हो गई है। देवी, देवी कौन है? जो देवों का कारण है और देवों से संपन्न है और देव ही उससे संपन्न है। भैरव भैरवी चक्र उपासना में आ, या ये जो ऑकल्ट में, तंत्र में भैरव और भैरवी का ये जो चलन हुआ था, ये जो बात है तंत्र में, ये क्यों है? बहुत सारी ऐसी स्थितियां आ जाती हैं जहां पे व्यक्ति आउट ऑफ बॉडी चला जाता है।
या फिर कोई ऐसी स्थिति आ जाती है जब वो गूढ़ समाधि में चला जाता है और उसका वो पुरुष पौरुष तत्व जागृत हो जाता है और वो या इनफाइनाइट में चला जाता है, वहां भैरवी आके उन्हें हील करती हैं या टच करती हैं और वो वापस आ जाते हैं। ऐसा होता है, ठीक है। तो ये है महामाया, नहीं माफ कीजिए, ये है देवी जो सभी गुणों से, सभी देवों की शक्ति से संपन्न है और जिसके कारण देव हैं, ठीक है। अब उसके बाद में आ जाता है भगवती। भगवती का अर्थ सौभाग्यवती स्त्री भी होता है। वो जो शक्ति से संपन्न है वो भी भगवती है। जितनी भी फीमेल्स जिनके पार्टनर्स हैं उनके साथ में, वो भगवती का ही स्वरूप है। और भी बात करेंगे, बहुत लंबा है, बहुत लंबा थीसिस ही है ये। तो देवी भगवती हिसा बलादाकृष्य। बल क्या है? बल है आवरण शक्ति और विक्षेप शक्ति, यानी डिस्ट्रैक्ट कवर। बलादाकृष्य मोहाय, मोह माया, मैं हूं, ये माया है। मोह ये भी अलग से बात करेंगे वैसे तो, पर इसमें बता देता हूं कि सभी सारी सृष्टि ये मोह का ही तो स्वरूप है। <laughs> जो बात करते हैं कि उस ब्रह्म को इच्छा हुई, उसने सृष्टि बनाई, और उस सृष्टि का मोह बेस ही माया है, मोह है, मोह माया, सब माया है, ठीक है। तो महामाया प्रयच्छति, मोह के रूप में मोह पाश है, महामाया का पाश है मोह। अच्छा, इसमें एक और चीज मैं बोलना चाहूंगा, वो ये है कि जब हम बात करते हैं ना देवी, ये जब हम प्रयोग की बात करेंगे, वैसे तो डिटेल में बताऊंगा, ये जब हम ये मंत्र पढ़ते हैं तो आपका व्योम, ये व्योम मार्ग, व्योम मार्ग के बारे में पहले बताया है मैंने कि कितने सिद्ध, कितने कितने रिप्रेजेंटेटिव हैं जो आपकी बात आगे लेके जाते हैं या आपके कार्य सिद्ध करते हैं। वो महामाया, मतलब वो जो माया का जगत है उसमें एक व्योम मार्ग भी है, उसी व्योम मार्ग के द्वारा वो सारे कार्य करते हैं। वो वर्ल्ड ऑफ फ्रीक्वेंसीज है, नॉन मटेरियल वर्ल्ड है, पैरेलल यूनिवर्स है वो। वो भूतों, प्रेतों, देवों, किन्नरों, हाँ, इनका क्या बोलते हैं इनको, आ, सभी प्रकार के यक्षों से, सभी प्रकार की यक्षिणियों से, सभी प्रकार की अप्सराओं से, सभी प्रकार की डाकिनी, हाकिनी, लाकिनी, शाकिनी, राकिनी, इनसे युक्त है। और सभी देव आपके अंदर ही हैं, दानव भी आपके अंदर ही हैं, वो भी बात करेंगे जब महिषासुर वध पे जाएंगे, जब धूम्रलोचन वध पे जाएंगे, फिर बात करेंगे। तो अभी जो है इससे व्योम मार्ग एक्टिवेट होता है, इससे आपका ये आप आपके सबकॉन्शियस के कनेक्शंस को एक्टिवेट कर देती है और आप शक्ति से युक्त हो जाते हो। माया की शक्ति देती है। माया भी एक शक्ति है, जितनी शक्तियां हैं सब माया ही है। मैं अगर बोल रहा हूं कहीं ना कहीं वो भी माया ही है, आप सुन रहे हैं वो भी माया ही है, सब कुछ माया है। तो वो महामाया प्रयच्छति, खींच लाती है उन ज्ञानियों को। अब ज्ञानी, जब ये तो हो गया कि प्रमाण आ गया कि आप ज्ञानी हैं, ठीक, ये तो प्रमाण आ गया कि आप ज्ञानी हैं, आपको ये समझ आ गया कि आप ज्ञानी हैं और डिस्ट्रैक्शन आ गई है। परंतु अब हम अंतःकरण वाली भी बात करते हैं। ये तो एक नॉर्मल, हम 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 जो नॉर्मल लोग हैं वो तो रहते ही डिस्ट्रैक्टेड हैं कहीं ना कहीं, परंतु उस ज्ञानी को जो महाज्ञानी है, जो अंतःकरण करता हुआ अपना मनस, बुद्धि, अहंकार, चित्त, द्वेष, सभी classifications of mind, components of mind, इनको शोधित करता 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 परम होने की जगह पे आ जाता है, तो फिर सृष्टि उसके साथ क्या खेल खेलती है। आप सब चीज़ों से डिटैच होके देख लीजिए, डिटैच होके देखिए। और होता क्या है, जब व्यक्ति शक्ति के पीछे नहीं भागता है तो शक्ति अपने आप उसके अंदर आनी शुरू हो जाती है। <clears throat> जब शक्ति उसे प्राप्त होती है, वो एक कदम दूर होता है पूर्णता के, वही माया अपना काम करती है, बलपूर्वक खींच लाती है। वो शक्ति व्यक्ति को ललायित करती है, वो शक्ति व्यक्ति को, सपोज इट, आप, इसको मैं व्यवहारिक रूप से भी बात करता हूं, आप कोई भी कार्य कर रहे हैं, आपने बहुत गेन्स उसमें किए हैं, रिलेशनशिप है, बिजनेस है, कुछ भी है, ठीक है, तो एक जगह आ जाती है जहां पे शक्ति आ जाती है, आपको रिलेशनशिप है, आपको आधिपत्य आ जाता है वो, और बिजनेस है तो आपको सबॉर्डिनेट्स मिल जाते हैं, आप तरक्की कर जाते हो। एक गलत स्टेप उस सब चीजों को खराब कर देता है। वो क्या व्यक्ति करता है?
नहीं। यही बलपूर्वक खींचने लाने, खींच के लाने वाली शक्ति है। एक अंतःकरण का कर, करने वाला योगी, एक अंतःकरण करण करने वाला व्यक्ति एक जगह ऐसी पहुंच जाता है जहां पे उसके अंदर कुंडलिनी से लेके सभी चक्र जागृत होने के बाद उसको स्वतः ही सिद्धियां मिलनी शुरू हो जाती हैं। यानी आपने कुछ बोला, पूर्ण हो गया। आपने कुछ सोचा, पूर्ण हो गया। आपने कुछ मांगा, पूर्ण हो गया। आपने किसी को बोल दिया कि ये हो जाएगा, हो गया। वो पूर्णता की स्थिति के बहुत करीब होता है। जैसे मैं आपको <laughs> बताता हूँ, मैं जब baglamukhi sadhana करता था, मैं अपने गुरुजी की बात बताता हूँ कि मुझे क्रोध बहुत आता था, क्योंकि बगलामुखी बहुत उग्र देवी हैं, तो बहुत ज़्यादा क्रोध आता था। तो मैंने <laughs> ये सच्ची मेरा एक्सपीरियंस है, तो मैंने अपने गुरुजी से बात की, मैंने कहा मैं मुझे ऐसे करके बहुत ज़्यादा क्रोध आता है, तो मैं क्या करूं, मुझे फ्रस्ट्रेशन, एंगर इतना ज़्यादा आने लगा है। तो उन्होंने कहा कि तू सिद्धि के बिल्कुल करीब है। अब अगर भटक गया, अब अगर भटक गया तो फिर वापस जीरो पे खड़ा हो जाएगा, किसी से लड़ पड़ेगा, जूतियां जाती हैं, आगे चुपचाप बैठ जाएगा। <laughs> तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि वो शक्ति स्खलित करने का, स्खलन करने का एक व्यूह रचती है, एक आवरण रचती है, जिसके द्वारा व्यक्ति को अहंकार आ जाता है। फिर वो तो रावण ही था, वो तो रावण ही था ना, वो कहता था एको हम द्वितीयो नास्ति, एको हम द्वितीयो नास्ति, एको हम द्वितीयो नास्ति। तो ऐसी स्थिति जब व्यक्ति को शक्ति प्राप्त हो जाती है, कितना बली था रावण, माया से वो भी नहीं बच पाया, काल तक बांध के रखा था, माया से वो भी नहीं बच पाया। आप और मैं क्या चीज हैं? ये कितने कितने लोग स्पिरिचुअल लीडर्स होने के बाद, इतना कुछ होने के बाद बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं, है ना। तो मेरे कहने का क्या मतलब है? मेरे कहने का मतलब ये है भाई, समझने वाली बात ये है कि माया से कोई नहीं बच सका। तो जब व्यक्ति को इस स्थिति में शक्ति ले आती है तो फिर वो कहता है एको हम द्वितीय नास्ति, सिर्फ मैं हूं जो परम हूं। और वो परम होने का जो प्रदर्शन है, क्यों जो गुरु लोग हैं वो ये समझाते हैं कि अगर तुम कोई मंत्र जाप कर रहे हो, अगर कोई sadhana कर रहे हो, प्रयोग नहीं करना, प्रयोग नहीं करना। क्यों?
अरे शक्ति मिली है, प्रयोग करने के लिए मिली है, है ना। आपको महावशीकरण, महामोहिनी का मंत्र मिल गया, आपको यक्षिणी का मंत्र मिल गया, आपको कोई और मंत्र मिल गया। तो मैंने एक बार गुरुजी से अपने से ये बात पूछी थी कि गुरुजी इसको प्रयोग क्यों नहीं, मैंने कर दिया था गलती से, कर दिया था इन द सेंस ऐसा नहीं, शक्ति अपने आप कार्य करवाती है। फिर फिर मैंने वो कुछ यानी उसका जो भोगा था वो भी भोगा था। फिर मेरे गुरु ने मुझसे वचन ले लिए कि अब ये वचन हैं, इन वचनों को पूरा करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग तंत्र में क्यों फंस जाते हैं, बहुत सारे लोग तांत्रिक शक्तियों के अधीन क्यों हो जाते हैं, बहुत सारे लोग उन, मैं कुछ ऐसे लोगों को जानता हूं जिन्होंने बड़े भोलेपन से इस रास्ते को अपनाया था, पर मिला भी बहुत कुछ, पर कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में डिस्टरबेंस ऐसे ही आई। वो भी माया ही है, वो भी माया। तो क्या होता है, व्यक्ति के अंदर जब शक्ति आती है तो शक्ति चंचला है, शक्ति प्रदर्शन मांगती है। आपने देखा होगा जिम विम जाने वाले बंदे टॉपलेस होके घूमने लगते हैं। शक्ति प्रदर्शन मांगती है, शक्ति प्रदर्शन करवाती है। तो वही ट्रैप है माया का, जब वो अंतःकरण करने वाला व्यक्ति परम योगी भी शक्तियों के जाल में फंस जाता है। शक्तियों के जाल में फंस के फिर वो एक नई आवरण की ओर और शक्ति की ओर भागता है कि मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए। और कुछ लोग तो उनको चाहिए भी नहीं होता, वो फंस जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में महामाया ही है जो संपूर्ण सृष्टि को चला रही है। अब आगे और भी बात करेंगे, जुड़े रहिए, पूरी वीडियो देखिए और इन वीडियोस को शेयर कीजिए, मेरी इस एफर्ट को अप्रिशिएट कीजिए। आप देखते हैं, प्लीज़ लाइक कीजिए, इससे यूट्यूब का एल्गोरिदम शायद अच्छा होता है। कमेंट कीजिए, अपना विचार रखिए, जुड़े रहिए। आनंद हो आपके बिना अधूरा है। और अभी हम आने वाले समय के बीच में श्री रुद्रम भी, क्योंकि आदेश हुआ है, और काल भैरव अष्टकम, सभी ये जो दो तीन स्तोत्र हैं, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। जुड़े रहिए।